नमस्कार दोस्तों, Bankers Point में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस लेक्चर में number series का टॉपिक देखेंगे। रियल एग्जाम लेवल के जो क्वेश्चंस होते हैं वो ही करेंगे। इसमें ये पार्ट वन है, इसमें मैं लगभग बीस क्वेश्चन कराऊंगा। इसका पार्ट टू आएगा, उसमें भी मैं बीस क्वेश्चन कराऊंगा आप लोगों को। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट जितनी भी स्पीड बूस्टर की जितनी भी क्लासेस मैंने अभी तक अपडेट की और आगे करूंगा, उनमें सबसे इंपॉर्टेंट यही वाला लेसन हो जाता है, क्योंकि बाकी टॉपिक के अंदर कॉन्सेप्ट भी वैसे ही होते हैं और चीजें बदलती नहीं, लेकिन number series में पैटर्न सबसे इंपॉर्टेंट होता है, लॉजिक क्या लग रहा है वो इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप एग्जाम, रियल एग्जाम लेवल के क्वेश्चन करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि इस टाइप के क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ रहा है, तो आपकी हैबिट बन जाएगी उस टाइप के लॉजिक्स को निकालने की। बाकी number series जो टॉपिक है ना, इसमें स्पीड लाने का एक ही तरीका है, वो करो आप प्रैक्टिस करो ज्यादा से ज्यादा। दूसरा, आप लोगों के पास में एक ऐसी अप्रोच होनी चाहिए जिससे आपको खुद को लॉजिक निकालना है, लॉजिकों को रटना नहीं है। देखो, रटे तो अपने आप ही चले जाते हैं टाइम के साथ में, जब आप बहुत ज्यादा क्वेश्चन कर लोगे देखते पता लगने लग जाता है कैसे लॉजिक लग रहे हैं इसमें। और एग्जाम लेवल के क्वेश्चन करने से यही फायदा होने वाला है आप लोगों को। इसीलिए मैंने नंबर ऑफ क्वेश्चंस बाकी चैप्टर्स में कराए उससे ज्यादा यहाँ पे ले रहा हूँ मैं। चालीस number series कराऊंगा मैं पार्ट वन और पार्ट टू में मिला के। और उन चालीस number series में आप देखोगे, चाहे वो wrong one out number series हो, चाहे वो missing number series हो, हर टाइप की सीरीज आपकी कवर होगी और हर टाइप का कॉन्सेप्ट आएगा उसमें। और मैं आपको ये समझाऊंगा कि ये क्वेश्चन आएगा तो आपको पता कैसे लगेगा कि इसमें ये लॉजिक लग रहा है, वो सारी चीजें हम यहाँ पे देखने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन होने वाला है। आप और कोई जो भी लेसन है उसमें अगर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको यूजफुल नहीं लग रहे हैं कि सर मेरे को आता है कॉन्सेप्ट, कोई बात नहीं, लेकिन ये वाला जो लेसन है ना, ये स्पेशली रिकमेंडेड है इन चालीस क्वेश्चन को तो आपको करना ही करना है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन number series के एग्जाम में देखने को मिलेंगे आप लोगों को। और इसमें मिक्स चलेंगे क्वेश्चंस, कभी रॉन्ग वन आउट का क्वेश्चन आएगा, कभी मिसिंग का क्वेश्चन आ जाएगा, दोनों टाइप के मिक्स चलाऊंगा मैं और एक ही कॉन्सेप्ट से निकालेंगे हम लोग। तो सबसे पहली चीज तो number series में दिमाग में क्लियर कर लो। एक तो इसे बुक्स वगैरह में दिया होता है टाइप वाइज नहीं पढ़ना, ये स्क्वायर का टाइप, ये वाला टाइप, ये वाला टाइप, ये ऐसे नहीं पढ़ना है हम लोगों को, क्योंकि एग्जाम में चैलेंज ही होता है क्वेश्चन देख के कि हमें पता लगी कौन से टाइप की सीरीज है, इसमें क्या लॉजिक लग रहा है। तो हम लॉजिक वाइज अगर रटेंगे चीजों को नहीं पता लगेगा, number series देख के समझ में आना चाहिए कि इसमें क्या लॉजिक लगेगा और कौन सा पैटर्न नहीं है। तो उसको निकालने के आपके पास में एक अप्रोच होनी चाहिए। वो अप्रोच मैंने कुछ बेसिक के वीडियोस बनाए, उसमें मैंने सिखाई है, जिसमें मैं बोलता हूँ कि number series दो टाइप की होती है, एक डिफरेंस की होती है, एक मल्टीप्लाई या डिवाइड की होती है। डिफरेंस में हम डिफरेंस निकालते चले जाते हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड में लास्ट के दो नंबर या शुरू के दो नंबर पकड़ लेते हैं, ये मैंने सिखाया हुआ है। तो अगर किसी को बिल्कुल बेसिक से बारीकी से इन चीजों को सीखना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट में दो वीडियो के लिंक पिन करवा रहा हूँ मैं number series के, उन वीडियो को देख लेना, एकदम बेसिक क्लियर हो जाएगा। ठीक है, और एग्जाम लेवल के क्वेश्चन में ये करवा ही रहा हूँ, इसमें ही मैं बेसिक कंसेप्ट साथ में बताता हुआ चलूंगा।
ठीक है। लेकिन मैं जो नए स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं पुराने क्लासेस के रेफरेंस इसलिए देता रहता हूँ क्योंकि उनमें बिल्कुल बेसिक से ऑलरेडी चीज़ें कवर की जा चुकी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं होता है, वो कमेंट्स करते रहते हैं। आगे बढ़ने से एक पहले इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, अगर आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें हम live courses, recorded courses, mentorship program, prime program, बहुत सारे कोर्सेज हमारे चलते रहते हैं जिसमें हम सारे सब्जेक्ट का पूरा सिलेबस प्रॉपर तरीके से कवर करते हैं। तो आप हमारी mobile application Bankers Point 2.0 download कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं। यहाँ पे पेड कोर्सेज के अलावा आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो बिल्कुल फ्री रहेंगी, जैसे कि आप लोगों का यूट्यूब वीडियोस के लिंक वहाँ पे रहेंगे प्रॉपर कोर्स की तरह, और वहीं पे उनकी पीडीएफ भी वहीं पे मिल जाएंगी आप लोगों को। हर यूट्यूब वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी आप लोगों को। प्रीवियस ईयर के पेपर अगर आप लोगों को डाउनलोड करने हो तो वहाँ से बिल्कुल फ्री मिल जाएंगे। डेली क्विज, डेली वोकेब की क्विज, सिलेबस अगर आपको किसी एग्जाम का देखना हो तो वो देख सकते हो। इसके अलावा जॉब अलर्ट, जो भी नए एग्जाम्स के अलर्ट्स आएंगे वो भी यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो एक पूरा एक ऐसा एप्लीकेशन का पैकेज है जिसमें एक बैंक एग्जाम स्टूडेंट्स की सारी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। तो आप इस एप्लीकेशन को जरूर से डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर किसी कोर्स वगैरह ज्वाइन करने में किसी भी चीज़ में कोई दिक्कत आती है तो ये नीचे नंबर दिया हुआ है, इसके ऊपर आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो गूगल प्ले स्टोर पर जाके आप इंस्टॉल पे क्लिक करके आप लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, चलो अब हमारे पहले क्वेश्चन के ऊपर आएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन मार्क की जगह पे अगर आपको को-, कौन सी वैल्यू आएगी वो बतानी होती है तो लिखा होता है डायरेक्शन में, एक पेज पे लिख के बता दिया मैंने। और या फिर जो बहुत सारे नंबर्स होते हैं क्वेश्चन मार्क नहीं होता तो रॉन्ग वन आउट सीरीज होती है कि रॉन्ग नंबर बताना होता है, तो इसमें कोई स्पेशल बात नहीं है। हम क्या करेंगे अभी, अभी हमें सीखना है बेसिक, ठीक है। तो दो मिनट में बेसिक रिवाइज करवा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए चीजें कैसे करनी है। देखना भी ध्यान से समझ लीजिएगा। पहले मैं missing number series की बात करता हूँ और फिर मैं रॉन्ग करूंगा। पाँच से सात मिनट देख लेना, कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, उसके बाद क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। Missing number series में क्या होता है, कोई भी एक नंबर मिस होता है वो निकालना होता है। तो missing number series दो तीन टाइप की हो सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल एक सीरीज है, एक से एग्जांपल एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, इस तरीके से ये एक सीरीज है, ठीक है। जस्ट थोड़ा सा समराइज करूंगा कॉन्सेप्ट को, ठीक है। तो ये एक सीरीज है, इसमें आगे कोई नंबर निकालना है आपको, जैसे यहाँ निकालना है। एक सीरीज हो सकती है तीन छः बारह चौबीस अड़तालीस, ठीक है। इस तरीके से आगे मान लो कोई भी missing number series निकाल। इन दोनों में क्या फर्क दिख रहा है आप लोगों को? एक ही ये number series है, इसमें डिफरेंस चल रहा है, दो दो का डिफरेंस चल रहा है, जुड़ता जा रहा है। इसमें मल्टीप्लाई चल रहा है, दो दो का चल रहा है ना, दो दो का मल्टीप्लाई। तो इन दोनों में फर्क क्या है? इस सीरीज को मैं हमेशा डिफरेंस की सीरीज बोलूंगा। अब ये उल्टी भी हो सकती है, ये ऐसे भी हो सकती थी ग्यारह नौ सात, उल्टी घटते क्रम में भी हो सकती थी, वो कोई दिक्कत नहीं है। बस हमें समझ में आना चाहिए डिफरेंस की सीरीज है। या कोई सीरीज धीरे धीरे बढ़ती है या उल्टी अगर लिखी हुई होती है तो धीरे धीरे घटती है, तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि ये डिफरेंस की सीरीज है, इसमें कुछ प्लस माइनस ही हो रहा है। यहां देखेंगे कोई सीरीज अगर मल्टीप्लाई की तो बहुत तेजी से नंबर बढ़ेगा उसमें, तो ये सीरीज मल्टीप्लाई की है। अगर इसी सीरीज को उल्टा लिख देता मैं अड़तालीस चौबीस, तो ये डिवाइड हो जाती, भाग लगता जा रहा है, भाग लगता था तो ये डिवाइड, डिवाइड में नंबर बहुत तेजी से गिरेगा, तो ये डिवाइड की सीरीज है, ठीक है। अब इसमें मल्टीप्लाई के साथ में प्लस माइनस कोई भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, वो हम आगे पढ़ेंगे क्वेश्चंस के माध्यम से, वो अपने आप क्वेश्चन से निकालना आ जाएगा। फिलहाल बस थोड़ा सा मैं चैप्टर पढ़ा पाऊँ इसलिए मैं बता रहा हूँ कि डिफरेंस की सीरीज और मल्टीप्लाइड डिवाइड की सीरीज कैसे पता करते हैं। तो एक अंदाजा यहाँ पे आपको धीरे धीरे लगने लग जाएगा, लेकिन एक ओवरव्यू मैंने दिया है कि डिफरेंस की सीरीज में नंबर धीरे धीरे बढ़ते हैं या धीरे धीरे घटते हैं। मल्टीप्लाई की सीरीज में बहुत तेजी से नंबर बढ़ता है और डिवाइड की सीरीज में बहुत तेजी से नंबर घट जाता है, ठीक है। इसके अलावा ये तो एक जनरल आइडिया हो गया, ऑब्जर्वेशन जो हम क्वेश्चंस के माध्यम से करेंगे वो भी हमें हेल्प करेगा पहचानने में। अब जब भी कोई डिफरेंस की सीरीज होती है ना, उसके बीच में डिफरेंस निकालते चले जाओ आप, जैसे इनका डिफरेंस निकाल लिया, उन्हीं डिफरेंस से सीरीज बन जाएगी। एक बार डिफरेंस निकाला, कुछ समझ में नहीं आया तो दोबारा डिफरेंस निकाल दो, तो क्या कर दो, दोबारा डिफरेंस निकाल दो, कोई दिक्कत नहीं है हम लोगों को, ठीक है। उसके बाद में मल्टीप्लाई की सीरीज में क्या करना है, मल्टीप्लाई की सीरीज में अगर लॉजिक निकालना होता है तो लास्ट के दो नंबर पकड़ेंगे हम। कैसे निकालना है वो क्वेश्चन में बताऊंगा, बस ध्यान रखना जो बड़े नंबर होते हैं उनको पकड़ लेते हैं मल्टीप्लाई में। तो लास्ट के दो नंबर बड़े होंगे तो उन दो नंबर को पकड़ के इनसे लॉजिक निकालने का प्रयास करेंगे। कैसे निकालेंगे, बस एक छोटी सी बात सोचनी है अपने दिमाग में, उसी से लॉजिक निकल जाएगा। आगे क्वेश्चन में बताऊंगा। डिवाइड की सीरीज में क्या करेंगे, शुरू के दो नंबर बड़े होते हैं तो शुरू के दो नंबर पकड़ लेंगे, उनसे लॉजिक निकालेंगे, अपने आप लॉजिक निकल जाएगा। बस सोचना है उनको नंबर को देख के थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना है और निकल जाएगा लॉजिक, आराम से सीख जाओगे आप लोग। बस ध्यान ये रखना है कि मल्टीप्लाई डिफरेंस, डिफरेंस की सीरीज में डिफरेंस निकालते जाना है पहचान के, मल्टीप्लाई की सीरीज में लास्ट के दो नंबर, डिवाइड की सीरीज में शुरू के दो नंबर पकड़ लेने। ये तो हो गया missing number series निकालने का तरीका। अब मैं रॉन्ग वन आउट भी साथ साथ में बता देता हूँ। जैसे कोई सीरीज होती है, जैसे डिफरेंस की सीरीज भी होगी रॉन्ग वन आउट में भी, और मल्टीप्लाई डिवाइड की होगी। पहले डिफरेंस की बात कर लेते हैं। जैसे एक नंबर है एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, इनकी ये तो एक एग्जैक्ट सही सीरीज है। इसमें मान लो मैंने एक नंबर गलत किया, इनके बीच में डिफरेंस था दो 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 का डिफरेंस था। अब मैंने एक नंबर पकड़ लिया बीच में से, इसे पांच पकड़ लिया है, इसको हटा के मैंने गलत लिख दिया। अच्छा, अब मैं बोलूंगा नंबर बताओ कौन सा गलत है, तो यहाँ पे फर्क क्या पड़ा देखना, दो डिफरेंस गलत हो गए। देखो यहाँ पे डिफरेंस हो गया तीन और यहाँ पे हो गया एक। तो मुझे क्या समझ में आई बात, जब भी कोई भी लॉजिक में दो डिफरेंस गलत आ जाए तो उनके बीच का नंबर गलत होता है, बात खत्म। पहली बात, अगर डिफरेंस की सीरीज है, दो नंबर गलत आ गए, दो डिफरेंस गलत आ गए, उसके बीच का नंबर गलत है, एक तो ये चीज हो गई। इसके अलावा क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, अगर मान लो इसमें भी डिफरेंस होगा, इसमें भी, अगर पहला नंबर गलत होगा, ध्यान दीजिएगा, पहला नंबर मान लो यहाँ दो कर दूंगा, तो कौन सा डिफरेंस गड़बड़ होगा, सिर्फ और सिर्फ पहला डिफरेंस ही गड़बड़ होगा, और कोई दो डिफरेंस गलत नहीं होंगे। कई बार जब भी दो डिफरेंस गलत होंगे तो उनके बीच का नंबर ही गलत होगा, तो वो आप टिक करके आगे बढ़ जाना है। जब भी केवल और केवल पहला डिफरेंस गलत है, इसका मतलब पहला नंबर गलत है, बात खत्म, ठीक है। ऐसे ही लास्ट में लगता है, अगर लास्ट में इस ग्यारह को मैं बारह कर दूं अगर गलत कर दूं इस नंबर को, रॉन्ग वन कर दूं, तो डिफरेंस क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक हो जाएगा, ठीक है। तो इस बार केवल और केवल एक ही डिफरेंस गलत है, वो कौन सा है, लास्ट का, तो लास्ट का नंबर गलत है, तो फिर ये नंबर गलत है। तो wrong one out number series में अगर सीरीज डिफरेंस की है, ज्यादातर केस में पांच में से तीन या चार क्वेश्चन डिफरेंस के आते हैं रॉन्ग वन आउट में, तो आप लोगों को सिर्फ ये देखना है कि अगर दो डिफरेंस गलत आ रहे हैं तो उसके बीच का नंबर गलत है। अगर मान लो पूरी सीरीज में एक ही डिफरेंस गलत आ रहा है तो वो या तो पहला होगा या लास्ट का होगा, पहला होगा तो पहला नंबर गलत, लास्ट का होगा तो लास्ट का नंबर गलत, बात खत्म। अब आ जाती है मल्टीप्लाई की, ठीक है, मल्टीप्लाई की सीरीज बन गई, जैसे फॉर एग्जांपल दो चार आठ सोलह बत्तीस चौसठ, ऐसे मैंने कर दिया। अब मैं कोई भी एक नंबर गलत करता हूँ, देखो फॉर एग्जाम्पल मैं एक नंबर गलत करता हूँ कोई भी, मैंने सोलह गलत कर दिया, सोलह की जगह मैंने लिख दिया चौबीस, तो हर जगह लॉजिक लग रहा था गुणा दो गुणा दो, यहाँ गुणा तीन, ठीक है, यहाँ पे पता ही नहीं क्या गुणा हो रहा है, गुणा एक प्लस आठ ऐसा कुछ मान लो, ठीक है, यहाँ गुणा दो। पूरी सीरीज में मैंने देखा हर जगह पे अपना मामला सेट हो रहा है, लेकिन आपको हमेशा लेफ्ट साइड से देखना है। लेफ्ट साइड से पहली बार गड़बड़ कब स्टार्ट हुई, लेफ्ट साइड से गया तो पहली बार मेरा यहाँ पे तीन गलत गुणा हुआ, तो लेफ्ट साइड से जहां पहली बार गड़बड़ हुई है उसके अगले वाला नंबर गलत है, यानी कि पहली बार गड़बड़ इस स्टेप में हुई तो ये वाला नंबर गलत होगा, तो इस स्टेप में भी गड़बड़ तो है ही, लेकिन लेफ्ट साइड से जो पहले जिसमें गड़बड़ है उसका अगला नंबर, यानी कि दो स्टेप्स में गड़बड़ होगी, दिख रही है आप लोगों को, दो दो हर जगह मल्टी, दो स्टेप्स में अजीब सा लॉजिक दिखेगा, उन दो सौ दोनों स्टेप में से जो लेफ्ट लेफ्ट में से लास्ट होगी वो गलत होगी, यानी कि लेफ्ट से देखना है जहां गड़बड़ हुई उसके अगला नंबर गलत है, यहाँ गड़बड़ हुई उसका अगला नंबर गलत है, ठीक है। अब इसमें कई बार क्या होता है, जैसे ये जो यहाँ पे सोलह था ना, अगर मैं इस बत्तीस यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस कर दूं, ठीक है, यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस कर दूं, तो यहाँ पे देखो यहाँ भी दो हो रहा है, यहाँ भी दो हो रहा है। लास्ट नंबर अगर मैंने गलत किया तो क्या होगा वो बता रहा हूँ मैं। लास्ट नंबर अगर मैंने गलत किया तो हर जगह दो दो से मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ चार से मल्टीप्लाई हो रहा है बस। तो मैंने लेफ्ट साइड से देखा कौन सी स्टेप में गड़बड़ हुई, इस स्टेप में गड़बड़ हुई, उसके आगे तो कोई स्टेप है ही नहीं, तो लेफ्ट साइड से सबसे पहले जिस स्टेप में गड़बड़ हुई उसके अगला नंबर गलत, यही तो बताया मैंने, तो वो इसमें भी बैठ गया। लेकिन दिक्कत कहाँ आती है, एक ही कॉन्सेप्ट है, लेफ्ट साइड से जहां गड़बड़ हुई उसके अगला नंबर गलत है, ठीक है। लेकिन दिक्कत कहाँ आती है, दिक्कत आती है जब पहला नंबर गलत हो जाए। इस दो की जगह ही मान लो मैं एक कर दूं, इस दो की जगह ही एक कर दूं मैं, तो यहाँ एक गुणा चार, तो सिंपल सा लॉजिक है, जब पहली स्टेप में ही गड़बड़ हो रही हो ना तो पहला नंबर ही गलत है, और देखो सारी जगह एकदम सही चल रहा है। जब केवल फर्स्ट स्टेप में गड़बड़ हो रही है तो पहला नंबर ही गलत है। तो क्या हुआ, डिफरेंस में दो नंबर दो डिफरेंस गलत है तो उसके बीच का नंबर गलत, सिर्फ पहला डिफरेंस गलत है तो पहला नंबर गलत, सिर्फ लास्ट वाला डिफरेंस गलत है लास्ट वाला नंबर गलत। मल्टीप्लाई में लेफ्ट साइड से चलते हुए देखना है, जिस स्टेप में गड़बड़ हुई उसका अगला वाला नंबर गलत होगा, ठीक है। और अगर पहली स्टेप में गड़बड़ हो रही है तो पहला नंबर गलत होगा। इस बात को आप लोग समझ गए होंगे। अब हम क्वेश्चंस के ऊपर आ जाते हैं। मिसिंग सब मिक्स में चलेगा। अब हमें प्रैक्टिस करनी है, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन फटाफट सोल्व करने हैं। देखते जाएंगे भाई। यहाँ दिया हुआ है तो आप रफ शीट में कैसे लिखेंगे, पाँच छः चौदह पैंतालीस फिर एक सौ चौरासी नौ सौ बीस पाँच हजार पाँच सौ छप्पन, यानी कि मेरे को किसकी सीरीज दिखाई दे रही है, ये मेरे को तो मल्टीप्लाई की सीरीज दिखाई दे रही है। मल्टीप्लाई की सीरीज में क्या करना होता है, रॉन्ग वन आउट अपने आप निकालने की कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले लास्ट के दो नंबर पकड़ने होते हैं, पकड़ लिए भाई सबसे बड़े नंबर, यही तो बताया था मैंने मल्टीप्लाई की सीरीज में लास्ट के दो नंबर पकड़ो। आप सोचना कैसे, ध्यान दीजिएगा, सोचना ऐसे कि इस 920 को कितने से मल्टीप्लाई करूं कि 5556 के एकदम पास में आ जाए, आसपास में कहीं आ जाए, ठीक है। तो ये 900 है, ये लगभग चौवन से, तो छह बार लगभग मल्टीप्लाई करने पे आएगा, तो छह बार मल्टीप्लाई करूंगा तो छह निम चौवन सौ और बीस से करूंगा एक सौ बीस, चौवन सौ प्लस एक सौ बीस यानी पचपन सौ बीस, तो ये छह से मल्टीप्लाई करने में पचपन सौ बीस आएगा प्लस छत्तीस, ये मेरा लॉजिक बैठा है। तो छह से गुणा प्लस छत्तीस, देखते हैं पीछे देखते यहाँ कितने से मल्टीप्लाई करूँ नौ सौ बीस के पाँच आ जाए, तो यहाँ डायरेक्ट और डायरेक्ट भाई पाँच से मल्टीप्लाई करने पे नौ सौ बीस ही आ रहा है, पाँच से मल्टीप्लाई करने पे डायरेक्ट ही नौ सौ बीस आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके पीछे गया मैं, इसको कितने से मल्टीप्लाई करूँ कि इसके नजदीक आया, चार से मल्टीप्लाई किया तो एक सौ अस्सी आया और उसमें चार जुड़ गया। फिर उसके पीछे गया तो चौदह को कितने से मल्टीप्लाई किया, तीन से मल्टीप्लाई किया, फिर तीन जुड़ गया, देखो इसमें चौदह तीन बयालीस, फिर मेरे समझ में आ गया लॉजिक तो ये होगा, चार से मल्टीप्लाई चार जुड़ गया, तीन से मल्टीप्लाई तीन जुड़ गया, यहाँ देखो दो से मल्टीप्लाई करूंगा बारह प्लस दो, एक से मल्टीप्लाई एक जुड़ गया। इसका मतलब लॉजिक क्या लग रहा है, एक से मल्टीप्लाई एक जुड़ गया, दो से मल्टीप्लाई दो, तीन से मल्टीप्लाई तीन, चार से मल्टीप्लाई चार। तो इसका मतलब सबसे लेफ्ट साइड से देखूंगा तो सबसे पहले लॉजिक में कहाँ गड़बड़ मिली, यहाँ गड़बड़ मिली, क्योंकि यहाँ पे पांच से मल्टीप्लाई होकर पांच जुड़ना भी तो चाहिए था। तो लेफ्ट साइड से जो पहली स्टेप होती है जिसमें गड़बड़ होती है उससे अगला नंबर गलत होता है, तो आपका नंबर नौ सौ बीस गलत है। इसकी जगह सही क्या आएगा मुझे कोई मतलब नहीं, मुझे एग्जाम में नौ सौ बीस टिक करके आना है, बस यही तो सीखना था। सही नंबर आप देखना चाहो तो पांच से मल्टीप्लाई होकर पांच जुड़ना चाहिए था, तो यहाँ पे नौ सौ पच्चीस आएगा। जैसे ही आप ये नौ सौ पच्चीस करोगे तो अगला लॉजिक अपने आप ठीक हो जाएगा। चलो मैं इसको ऐसे रहने देता हूँ, नोट्स में दिक्कत आएगी नहीं तो अगला लॉजिक अपने आप ठीक हो जाएगा, क्योंकि देखो नौ सौ पच्चीस में छह से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, छह नीम चौवन सौ प्लस डेढ़ सौ, ठीक है, चौवन सौ प्लस डेढ़ सौ कितना हो जाएगा, पचपन सौ पचास, ठीक है, और उसमें छह जोड़ते हैं कितना आ जाएगा, पाँच हज़ार पाँच सौ छप्पन। लेकिन ये करना नहीं है आपको एग्जाम में, बस ये मैंने ऐसे बता दिया। तो कितनी सीरीज हार्ड सी लग रही थी, उलझी सी लग रही है, हमारे कॉन्सेप्ट से कितना आसानी से हो गया। बस मल्टीप्लाई में लास्ट के दो नंबर पकड़ लिए हमने, उनसे लॉजिक निकालने का प्रयास किया, पीछे में लॉजिक देखा तो जहां लॉजिक फेल हो रहा था लेफ्ट साइड से, उससे अगला वाला नंबर गलत है मेरा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन को देख के क्या फीलिंग आ रही है भाई, क्वेश्चन को देख के फीलिंग आ रही है, लास्ट के नंबर देखो बड़े बड़े नंबर हो रहे हैं, इसका मतलब मल्टीप्लाई की सीरीज हो सकती है। तो 1260 को कितने से मल्टीप्लाई करूं कि 2520 आ जाए, सीधा सीधा दो से मल्टीप्लाई हो रहा है। यहाँ से यहाँ कितना मल्टीप्लाई होगा मुझे नहीं पता, यहाँ से यहाँ कितना मल्टीप्लाई होगा मुझे नहीं पता, यहाँ से यहाँ देख लेते हैं कितना मल्टीप्लाई होगा। 48 से 168 कैसे आएगा, तो किसने कितने से मल्टीप्लाई करूँ, पहले 4 से मल्टीप्लाई कर लूँ लगभग, ठीक है, 4 से करूँगा तो ज़्यादा चला जाएगा, 3 से ही होगा, 3 से मल्टीप्लाई किया, 3 से मल्टीप्लाई करूँगा तो 144 आएगा। 144 को 168 बनाने के लिए कितना जोड़ना पड़ेगा, 24 जोड़ना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा पूरी मैथ्स में कहीं पर भी number series पढ़ोगे तो वहाँ पे लिखा हुआ आएगा भाई पहले मैंने 1.5 से गुणा कर दिया, 2.5 से कर दिया, फिर 3.5 से कर दिया, 4.5 से कर दिया, ऐसे लॉजिक लिखा हुआ आएगा। आपको लगेगा कितनी आसान चीज़ है, इसने 1.5 से किया, 2.5 से किया, 3, एग्जाम में आपको कैसे पता लगेगा, इंपॉर्टेंट चीज़ वो है, तो वो कहीं नहीं सिखाते, तो मैं आपको बता रहा हूँ पता कैसे लगेगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ मैंने देखो इसको 3 से मल्टीप्लाई किया और ये 24 जोड़ा है, यहाँ पे 24 48 का आधा है कि नहीं है। तो किसी भी चीज़ को, जैसे मैंने 12 कर रहा हूँ, ठीक है, किसी भी चीज़ में आधा आप 6 जोड़ रहे हो तो भी 18 बनेगा, और किसी भी चीज़ में उसको 1.5 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो भी 18 बनेगा। यानी भी किसी भी चीज़ में उसका आधा जोड़ने की बजाय उससे आधे ज़्यादा से गुणा ही कर दो डायरेक्ट, तो भी वही नंबर आना है, ठीक है। ये छोटी सी बात है, तो देख के देखो समझ में कैसे आएगा एग्जाम में। एग्जाम में मेरे को पता लगा 3 से मल्टीप्लाई करके 24 जोड़ रहा हूँ, ये 24 48 का आधा है, इतना ऑब्जर्वेशन तो दिमाग में लग जाएगा, अगर आप लगाओगे प्रैक्टिस करोगे तो अपने आप दिमाग में आएगी ये बात। तो क्यों ना मैं इसको डायरेक्ट जोड़ने नहीं जोड़ के 3.5 से ही मल्टीप्लाई कर दूँ, तो ये पता कैसे लगा वो बताया है मैंने, ऐसे अंदाज़ा लगता है एग्जाम के अंदर। तो ये 3.5 से मल्टीप्लाई हो गया, पीछे गया मैं तो 12 को इधर से 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब मुझे बात समझ में आ गई कि कैसे मल्टीप्लाई हो रहा है। यहाँ पर आपका 4 से 3.5 से, तो यहाँ 3 से हो रहा होगा, यहाँ 2.5 से हो रहा होगा और यहाँ 2 से हो रहा होगा। तो यहाँ 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 168 को 3 से मल्टीप्लाई करोगे क्या आ जाएगा, सोलह बत्तीस सोलह तिया अड़तालीस, यानी कि 480 प्लस 24 यानी कि 504 आ जाएगा। अब 168 को 3 से मल्टीप्लाई भी कैसे करोगे, 160 को कर लो पहले 3 से तो 480, फिर 8 को 3 से किया 24, तो 480 प्लस 24 504। क्रॉस चेक कोई करना चाहता है तो 2.5 से मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा भाई, 504 को आपका 1260 ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आ गया, 504 आ गया। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। 0.5 का भी अगर कॉन्सेप्ट आएगा तो आपको एग्जाम में इजीली समझ में आ जाएगा। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, number series का लेक्चर इतना जोर भी मैं इसलिए लगा रहा हूँ आप लोगों को बार बार में बोलने में, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे आप लोगों को और इसी अप्रोच से आपको एग्जाम में लॉजिक पता लगेगा। सामने ये क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, छोटी सी सीरीज है, छोटी ज़्यादा सीरीज हो जाती है और ज़्यादा दिक्कत हो जाती है क्योंकि उसमें लॉजिक निकालना और मुश्किल हो जाता है थोड़ा सा। यहाँ देखेंगे 2 7 कुछ समझ में नहीं आया, यहाँ क्वेश्चन मार्क 146 से 877 चला गया, तो यहाँ तो कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई हुआ होगा। तो देखता हूँ 146 से 877 ले जाने में कितने से लगभग मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। ये 150 के आसपास है, ये 900 के आसपास है, लगभग 6 से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, ठीक है। 6 से मल्टीप्लाई करूंगा भाई क्या आएगा 146 को, ठीक है, छः से मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा, देखो पहले 140 को छः से कर लो, फिर 36 जोड़ देंगे उसके अंदर, ठीक है ना। तो चौदह छः का क्या होता है चौरासी, यानी 840 प्लस 36, ठीक है, 840 प्लस 36 यानी कि आठ सौ छिहत्तर हो गया क्या, आठ सौ छिहत्तर और प्लस एक, ये लो जी, तो छः से गुणा कर दिया प्लस एक हो गया। देखते हैं यहाँ कितने से गुणा होगा हमें नहीं पता, यहाँ कितने से गुणा होगा हमें नहीं पता। यहाँ हम अंदाजा लगा सकते हैं कि गुणा तीन हो रहा है और प्लस वन हो रहा है, तो ये तो समझ में आ गया प्लस वन का लॉजिक। तो, तो यहाँ तीन से गुणा, तो यहाँ चार से हो रहा होगा, यहाँ पाँच से हो रहा होगा, तभी तो यहाँ छः से हो रहा है, बैठ गया लॉजिक। तो चार से गुणा करूंगा कितना आ जाएगा सात चौक अट्ठाईस, प्लस वन भी करना है फिर, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। जब छोटी सीरीज होती है तो जल्दबाजी में से टिक मत करना, एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार गड़बड़ हो जाता है। ट्वेंटी नाइन को छः से मल्टीप्लाई, पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ पैंतालीस आएगा, फिर एक जोड़ोगे तो एक सौ छियालीस आ जाएगा, तो क्रॉस चेक हो गया मेरा, तो ट्वेंटी नाइन आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं भाई, देखेंगे भाई इस क्वेश्चन में क्या होगा। एक बात हमेशा ध्यान रखना, कई बार कोई कोई सीरीज एक बार नीचे गिरती है, यानी कि एक बार नंबर कम हुआ, देखो कम हुआ ना, उसके बाद में नंबर बढ़ता ही चला गया, यानी कि एक बार तीन पॉइंट पाँच से नंबर दो पॉइंट पाँच हुआ, उसके बाद में नंबर बढ़ता ही चला गया। ऐसी बहुत सारी सीरीज आती है एग्जाम के अंदर, कई बार नंबर सेम भी होता है, पाँच पाँच और फिर उसके बाद में सीरीज बनती है ऐसे करके। ये सीरीज हमेशा ध्यान रखना मल्टीप्लाई की ही सीरीज होती है, हमेशा ध्यान रखना। और जनरली एग्जाम में पूछता है, ऐसे क्वेश्चन में बहुत कंफ्यूज होते हैं लोग, तो मेरी बात समझना, कई बार दो नंबर सेम है और उसके बाद में सीरीज बढ़ती जा रही है, तो मान के चलो मल्टीप्लाई हो रहा है, प्लस माइनस हो तो बैठ ही नहीं सकती वो सीरीज, ठीक है। वैसे भी आपको देख के पता ही लग रहा होगा कि भाई तीन छः बीस हो रहा है, तो इसको जनरल आइडिया से आप देखोगे तो कई बार कंफ्यूज हो सकता है, प्लस की सीरीज है माइनस की सीरीज है क्या है। लेकिन आप ऑब्जर्वेशन से जब एग्जाम के क्वेश्चन करोगे तभी तो पता लगेंगे चीज़ें और भी एग्जैक्टली। तो ऐसे चीज़ों के अंदर हमेशा मल्टीप्लाई की सीरीज होती है। जब एक बार नंबर कम हुआ, उसके बाद अगर बार बार में नंबर कम ज्यादा कम ज्यादा हो रहा है तब प्लस माइनस हो सकता है, लेकिन एक बार ही कम हुआ फिर बढ़ता चला गया, एक बार तो गिरा देखो तीन पॉइंट पाँच से दो पॉइंट पाँच, फिर बढ़ता चला गया तीन छः बीस ऐसे, यहाँ मल्टीप्लाई ही है। और बहुत सारे केसेस में पॉइंट फाइव का चक्कर भी मिलेगा यहाँ पे गुणा के अंदर आप लोगों को, तो ये बात दिमाग में बिठा लो अपने। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, अगर आपने क्वेश्चन यहाँ प्रैक्टिस कर ली एग्जाम में देखते ही समझ में आएगा आपको कि ये वही क्वेश्चन है, वैसे ही होगा ये, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं देखो क्या हो रहा है क्वेश्चन के अंदर। यहाँ क्वेश्चन में क्या बोल रहा है ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है, लास्ट के मतलब दो तीन नंबर देखने पड़ेंगे आप लोगों को। अब देखो छह से बीस लाने के लिए मैं तीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, छह तीन अठारह और प्लस दो कर दूंगा, ये हुआ मेरा एक तो। तो इससे मुझे कुछ समझ में आ नहीं रहा। पीछे मैं अगर देखूंगा तो तीन को दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कुछ प्लस माइनस हो नहीं रहा, या फिर एक से मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है, प्लस एक हो रहा है, तो यहाँ पे कोई लॉजिक नहीं बैठ रहा। तो जब भी ऐसा कुछ हो तो जो लास्ट वाले नंबर में आपने लॉजिक लगाया, इसका मतलब वही शुरू में थोड़ा सा आप सही एज्यूम नहीं कर रहे हो।
तीन से मल्टीप्लाई करने पे नहीं हुआ कोई बात नहीं, चार से करके देख लो, ज़्यादा वाले से भी करके एक ज़्यादा करके देख लिया करो, नहीं हो तो। ये आपको हैबिट बनानी पड़ेगी प्रोसेस में कि ये नहीं हुआ तो फटाफट ये चेंज करके देख लिया मैंने तो हो जाएगा क्वेश्चन। चार से मल्टीप्लाई किया कितना आया चौबीस, चौबीस में से चार माइनस हो गया, चार से मल्टीप्लाई चार माइनस हो गया। तो अब देखते हैं पीछे क्या तीन से मल्टीप्लाई हो रहा है, तीन से मल्टीप्लाई हो गया तीन माइनस हो गया, बैठ गया मेरा लॉजिक। यहाँ देखो दो से मल्टीप्लाई होगा पाँच आएगा, फिर दो माइनस होगा। यहाँ देखो एक से मल्टीप्लाई होगा तीन पॉइंट पाँच, एक से मल्टीप्लाई होगा तीन पॉइंट पाँच, माइनस एक होगा दो पॉइंट पाँच, सीधा पता लग गया। तो यहाँ क्या होगा पाँच से मल्टीप्लाई होगा माइनस पाँच होगा, यानी कि आंसर आ जाएगा पिचानवे, बीस पंजे सौ माइनस पाँच पिचानवे। ये देखो आगे पढ़ते हैं, एग्जाम में आपको चीज़ें कैसे पता लगेंगी उन बातों के ऊपर ध्यान देते चले जाइएगा। यहाँ मैंने क्वेश्चन देखा ग्यारह से छब्बीस, छब्बीस से छियालीस, इकहत्तर, एक सौ छत्तीस, यानी कुछ एकदम तेजी से नंबर बढ़े। यहाँ क्या गुणा करोगे, हर जगह ही कोई पॉइंटों में थोड़ी गुणा होगा, तो इसका मतलब डिफरेंस की सीरीज है ये, ठीक है। तो अभी डिफरेंस की सीरीज आई है तो डिफरेंस निकालेंगे भाई। देखो जब मैं कॉन्सेप्ट की वीडियो पढ़ाता हूँ तब मैं सीक्वेंस वाइज लेके आता हूँ चीज़ों को, क्योंकि हमें एकदम से एक एक कॉन्सेप्ट पढ़ते हुए चले जाना होता है, तो उसके मैं लिंक देते जाता हूँ आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में, कमेंट्स के अंदर, किसी को देखना है। यहाँ हम एग्जाम की बात कर रहे हैं कि एग्जाम में तो रेंडमली क्वेश्चन आते हैं, तो वैसे ही हमें अपनी हैबिट बनानी है। चलो तो यहाँ पे क्या हो रहा है, प्लस पंद्रह प्लस बीस, समझ में आ गया होगा ये तो, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है, प्लस पच्चीस, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है तो। तो यहाँ क्या हो रहा होगा, प्लस तीस हो रहा होगा, यानी एक सौ एक आएगा आंसर, तो एक सौ एक कर दिया। क्रॉस चेक करना है तो प्लस तीस आगे प्लस पैंतीस होगा तो एक सौ छत्तीस आ रहा है, क्रॉस चेक भी हो गया, बहुत सिंपल था ये तो, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं, नेक्स्ट इसके अंदर मैंने देखा एक सौ नब्बे से चौरानवे, छियालीस, बाईस और फिर लास्ट में चार बन रहा है, यानी ये तो डिवाइड की सीरीज लग रही है, बहुत तेज़ी से नंबर गिर रहा है, ठीक है। डिवाइड करके देखता हूँ मैं सबसे पहले, डिवाइड में डिवाइड की सीरीज कैसे करते हैं, पहली सीरीज आई है आज की क्लास की डिवाइड की, बड़े नंबर पकड़ लो तो मल्टीप्लाई में बड़े नंबर लास्ट में होते हैं, डिवाइड वाले में शुरू में होंगे तो शुरू के दो नंबर पकड़ लिए। अब सोचना कैसे है, इस 190 में किसका भाग दूंगी ये चौरानवे के करीब आ जाए, तो दो का भाग लगभग आधा देना पड़ेगा, दो का भाग दूंगा तो क्या आएगा, पिचानवे आएगा, माइनस एक, दो का भाग माइनस एक। इस चौरानवे में कितने का भाग दूं छियालीस के करीब आ जाए, तो दो का भाग देना पड़ेगा, लगभग आधा ही लग रहा है, सैंतालीस आएगा माइनस एक, तो दो का भाग जाता जा रहा है, एक माइनस होता जा रहा है। इसमें दो का भाग दूंगा तेईस आएगा, माइनस एक किया बाईस आ गया, बाईस में दो का भाग दिया ग्यारह आ गया, ग्यारह में एक माइनस किया कितना आएगा दस आ गया, तो आपका आंसर हो जाएगा दस। क्रॉस चेक करना चाहते हो, दस में दो का भाग दोगे पाँच आएगा, माइनस एक करोगे चार आ जाएगा, तो क्रॉस चेक भी हो गया। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या बोल रहे हैं। अगले क्वेश्चन के अंदर किस तरीके से हो रही हैं चीज़ें देखते हैं। नंबर घट रहा बढ़ रहा है, लेकिन बार बार घट रहा बढ़ रहा है। देखो ऐसे नहीं कि एक बार घट के फिर बढ़ता ही चला गया, यहाँ नंबर घटा है फिर बढ़ा है फिर घटा है, वो वाला चीज़ नहीं है कि कहीं यहाँ भी सोच लो कि भी सर मल्टीप्लाई सीरीज सर ने बताई वही होगी, ठीक है। तो डिफरेंस निकालो भाई, यहाँ पे डिफरेंस ही लग रहा है मेरे को तो बहुत पास पास में नंबर लग रहे हैं, तो ये डिफरेंस नहीं पता, ये डिफरेंस नहीं पता, जो पता है वो निकालो। तो ये प्लस का हो रहा है क्या, चौबीस, ये माइनस हो रहा है बत्तीस, ये प्लस फिर से क्या हो रहा है अभी बारह और अट्ठाईस चालीस प्लस हो रहा है, ये लो जी चालीस प्लस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को समझ में आया चौबीस प्लस हुआ, बत्तीस प्लस हुआ, चालीस प्लस हुआ, क्या कुछ समझ में आ रहा है? आठ आठ का डिफरेंस है, चौबीस बत्तीस चालीस, तो आठ की टेबल चल रही है, तो यहाँ पे इसका मतलब क्या होगा, माइनस हुआ होगा सोलह और यहाँ प्लस हुआ होगा आठ, यही तो हुआ होगा, आठ सोलह चौबीस, आठ का टेबल चल रहा है, ठीक है, एक बार प्लस एक बार माइनस, उसी हिसाब से मैंने सोच लिया। तो इसमें प्लस आठ करूंगा तो क्या आ जाएगा, एक सौ बारह आ जाएगा, तो एक सौ बारह मेरा आंसर हो गया। क्रॉस चेक फिर से करना है तो एक सौ बारह में सोलह माइनस कर दो तो छियानवे आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा, तो क्रॉस चेक भी है। आगे बढ़ते हैं, इसमें आपको रॉन्ग वन आउट नंबर निकालना है कि कौन सा नंबर गलत है। अभी निकाल देते हैं, देखो कौन सा रॉन्ग वन आउट है नंबर। क्वेश्चन को देख के क्या लग रहा है, डिफरेंस की सीरीज है, सौ के आसपास के नंबर है, क्या ही मल्टीप्लाई करोगे तो डिफरेंस ही होगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, प्लस सोलह हो रहा है, दिख रहा है सभी को, प्लस सोलह हो रहा है। यहाँ क्या हो रहा है, माइनस बीस हो रहा है। चलो भाई, इसके बाद में यहाँ क्या हो रहा है, फिर प्लस सोलह हो रहा है, ठीक है, प्लस सोलह नहीं हो रहा है, सॉरी, प्लस चौबीस हो रहा है, प्लस चौबीस हो रहा है। उसके बाद में क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है अट्ठाईस, अट्ठाईस माइनस हो रहा है यहाँ पे। उसके बाद में क्या हो रहा है, प्लस तीस हो रहा है, उसके बाद में माइनस चौंतीस हो रहा है, यही हो रहा है, इसके अलावा कुछ तो नहीं हो रहा। अब पूरी सीरीज के पैटर्न को देखो, आपने बस डिफरेंस निकाला है, आपको सही गलत पे ज्यादा विचार नहीं करना, आपको तो आंसर टिक करना है ना। सोलह बीस चौबीस अट्ठाईस, यहाँ तक मेरे को एक पैटर्न नजर आ रहा है, तो इसका मतलब अट्ठाईस के बाद में क्या प्लस होना चाहिए था, अट्ठाईस के बाद में आठ का टेबल चल रहा है, ठीक है, चार चार का डिफरेंस चल रहा है, सोलह आठ का टेबल नहीं, चार चार का डिफरेंस चल रहा है, बीस चौबीस अट्ठाईस, यानी कि यहाँ पे प्लस बत्तीस होना चाहिए था, यहाँ पे माइनस छत्तीस होना चाहिए था। बताओ ये दोनों डिफरेंस गलत है कि नहीं है? लास्ट वाले दोनों डिफरेंस गलत है तो उनके बीच का नंबर गलत है, ये गलत है भाई, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब आपको ये नहीं पता करना है कि क्या सही होगा क्या नहीं होगा, वो अपना झंझट नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप चाहो अपने नॉलेज के लिए तो देखो यहाँ प्लस तीस की जगह बत्तीस होता तो यहाँ पे एक सौ छत्तीस आता, ठीक है। अब अगला नंबर अपने आप सही हो जाएगा सौ, इस छत्तीस में अब सही लॉजिक के हिसाब से माइनस छत्तीस होना चाहिए तो माइनस छत्तीस करोगे सौ आ जाएगा, अपने आप सही हो जाता है। फिर अगला लॉजिक, उसका टेंशन लेनी है आपको। तो दो डिफरेंस गलत नजर आ गए, बीच में एक सौ छत्तीस कर दिया। अब देखो कोई समझदार स्टूडेंट होता वो तो ये बत्तीस छत्तीस ये सब कुछ नहीं करता, वो तो इस क्वेश्चन को देखता कि भाई यहाँ तक मुझे पैटर्न समझ में आ रहा है, ये दो नंबर गड़बड़ लग रहे हैं तो इसके बीच का नंबर गलत है, बस टिक करके आ जाता फटाफट। आगे बढ़ो, आगे वाला क्वेश्चन देखा मैंने, यहाँ पे शुरू में पाँच अट्ठाईस देख के तो मल्टीप्लाई लग रहा है, लेकिन आगे देखो नंबर बढ़ ही नहीं रहा, बहुत धीरे धीरे बढ़ रहा है। इसका मतलब ये भी क्या लग रही है मुझे, डिफरेंस किसी सीरीज लग रही है, तो डिफरेंस निकालते हैं। फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, प्लस का तेईस हो रहा है, ठीक है। यहाँ का क्या हो रहा है भाई, प्लस कितना हो रहा है प्लस का, अ, कुछ ना कुछ प्लस ही हो रहा है यहाँ पे भी, ठीक है। तो प्लस उन्नीस हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ क्या हो रहा है भाई प्लस, यहाँ पे चौदह और तीन सत्रह प्लस हो रहा है, प्लस सत्रह हो रहा है। उसके बाद में क्या प्लस हो रहा है भाई, इसके बाद में तेरह प्लस हो रहा है, ठीक है। इन नंबर को ध्यान से देखो, कुछ समझ में आ रहा है आपको? जब भी आप लोगों को ऐसे नंबर दिखाई दें तो उनकी पहचान होनी चाहिए आंख बंद करके मैथ्स के अंदर। एक, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, उनतीस, इकतीस, सैंतीस, इकतालीस, ऐसे जो नंबर होते हैं ना, इनकी पहचान होनी चाहिए एकदम ऐसे आंख देखते ही सीक्वेंस वाइज। क्या है ये? प्राइम नंबर है। इनका लॉजिक बहुत जगह पे लगता है मैथ्स और रीजनिंग के अंदर। तो जैसे ही मैंने देखा, मेरे को पता लग गया तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस प्राइम नंबर की सीरीज बन रही है। तो प्राइम नंबर जुड़ता जा रहा है घटते क्रम में। तो अगला प्राइम नंबर कौन सा होता तेरह से पहले का? ग्यारह होता। तो प्लस ग्यारह जुड़ेगा तो इसमें क्या आ जाएगा? एटी एट आ जाएगा। Option number D is your answer. ठीक है जी, समझ में आ गई होगी बात। तो प्राइम नंबर भी ध्यान रखिएगा सभी लोग, प्राइम नंबर पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क में पहला ही नंबर निकालना है हमें, तो देखेंगे तो वो देखने से क्या लग रहा है, तीन सौ पचहत्तर, तेरह सौ बारह पॉइंट पाँच, यानी कि ये तो मल्टीप्लाई की सी सीरीज लग रही है मेरे को। मल्टीप्लाई की सीरीज में हम लास्ट के दो नंबर पकड़ लेते हैं, लास्ट के दो नंबर पकड़ के लॉजिक निकालने का प्रयास करूंगा। लेकिन कई बार ये लगता है सर लास्ट के दो नंबर तो बड़े अजीब से आ रहे हैं, एग्जाम में करूंगा तो क्या हो जाएगा, मेरा समय खराब हो सकता है। तो कोई बात नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है कि लास्ट के दो नंबर ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल है। बहुत बार अगर वो ज़्यादा बड़ा नंबर है तो उससे पहले वाले नंबर से कोशिश कर लो, अगर निकल जाता है तो। तो अगर उससे नहीं निकालना चाह रहे तो उससे पहले वाले दो नंबर पकड़ लो। अगर ज़्यादा ही टाइम खराब हो रहा है, वैसे सही रहता है लास्ट के दो नंबर पकड़ने से, लेकिन कोई ज़्यादा ही अजीब नंबर है तो उससे पहले के दो नंबर पकड़ लो, उनसे लॉजिक निकालने का प्रयास करो। कैसे सोचना, कैसे इस वन फिफ्टी को कितने से मल्टीप्लाई करूं ये तीन सौ पचहत्तर के करीब आ जाए, तो ये तो भाई कम से कम दो से मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। दो से मल्टीप्लाई करूंगा तीन सौ आएगा, उसमें मेरे को पिचहत्तर जोड़ना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके तीन सौ पचहत्तर आएगा। लेकिन मैंने थोड़ा सा ध्यान दिया, मैंने ध्यान दिया ये तो पिचहत्तर ही से डेढ़ सौ का आधा है, इसका मतलब मैं इस पिचहत्तर जोड़ने की बजाय सीधा ही टू पॉइंट फाइव से ही क्यों ना मल्टीप्लाई कर दूं। ऐसे ही तो पॉइंट फाइव का लॉजिक निकलता है हर बार, यानी कि ये टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई हो रहा है। उसके पीछे मैंने देखा सौ से डेढ़ सौ आ रहा है, यानी कि ये वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। फिर मैंने आगे देखा कि यार ये वन पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव, कहीं ये थ्री पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई तो नहीं हो रहा होगा। तो फिर मैंने लॉजिक लगाया तीन सौ पचहत्तर को लगभग तीन, साढ़े तीन गुना करूँगा तो इतना सा ही आएगा कुछ ना कुछ। एग्जैक्ट मल्टीप्लाई करके मत देखना, एग्जाम में हमें कोई कुछ नहीं मिलने वाला, नंबर एक ही मिलेगा, इसलिए बस अंदाज़ा लगा लेना उतना सा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो बिल्कुल आ रहा है। तो इसका मतलब ये साढ़े तीन, ढाई, डेढ़, तो ये कितने से मल्टीप्लाई होगा, आधे से मल्टीप्लाई होगा। ऐसा कौन सा नंबर है जिसको आधे से मल्टीप्लाई करने पे सौ आ जाएगा? ऐसा नंबर तो दो सौ ही होता है, दो सौ को ही हाफ से मल्टीप्लाई करने पे सौ आएगा, तो आंसर क्या हो गया, दो सौ हो गया। तो ऐसे पता लगेगी चीजें। आगे बढ़ते हैं भाई, क्वेश्चन देखा यहाँ पे, इस क्वेश्चन को देख के क्या फीलिंग आ रही है? देखो भाई, एक बार नंबर गिरा, गिरा ना, कम हो गया 15 से 8, फिर बढ़ता ही जा रहा है, इसका मतलब मल्टीप्लाई की सीरीज है। ऐसी सीरीज बार बार में आती है एग्जाम में, और पहचानने का सबसे आसान तरीका बता रहा हूँ। तो मल्टीप्लाई की सीरीज है, बाकी कुछ सोचो ही मत। तो मल्टीप्लाई की सीरीज है तो देखते हैं यहाँ पे लास्ट के दो नंबर पकड़ने पड़ेंगे, तो 2 से मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, 30 आ गया प्लस 2, 2 से मल्टीप्लाई करके 2 जोड़ दिया। पीछे गया मैं यहाँ पे, यहाँ कितने से मल्टीप्लाई करूँ, ये 9 से मल्टीप्लाई करूँगा तो 9 को फिर 2 से करूँगा तो 18 आ जाएगा, नहीं 1 से करूँगा तो फिर 9 आ जाएगा और प्लस 6 जुड़ेगा। अब नई चीज़ ध्यान दे लीजिएगा, जब भी आप लोग ऐसा नंबर देखते हैं, इसमें आपको एक आइडिया भी है कि ऐसी सीरीज में पॉइंट फाइव का भी चक्कर होता है, होता है कि नहीं होता है पॉइंट फाइव का भी चक्कर? मैंने बता दिया कि भाई एक बार नंबर गिरता है फिर बढ़ता है, तो इसमें पॉइंट फाइव का भी चक्कर होता है और ये मल्टीप्लाई की सीरीज होती है लगभग लगभग चांस में, लगभग एग्जाम में आएगी वो तो मल्टीप्लाई की ही होगी, ठीक है। अगर कोई जबरदस्ती ऐसा कर लेगी मैं मल्टीप्लाई की बनने नहीं दूंगा ऐसे भी कर दूंगा, वो बात अलग होती है। जनरली एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन में मल्टीप्लाई की सीरीज ही होती है। तो अब मेरे को इसमें लॉजिक ना तो एक से गुणा करने में बात बन रही, ना दो से गुणा करने में बात बन रही, क्योंकि फिर आगे ऐसे लॉजिक नहीं बैठेगा कुछ भी। तो एक बात हमेशा ध्यान रखना, जैसे दो से गुणा करूंगा ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो एक से गुणा किया मैंने नौ आया, उसमें प्लस छः जोड़ना पड़ रहा है। अगर ये नंबर, अगर ये नंबर इसके आधे से ज़्यादा है तो सीधा आधा ज़्यादा से गुणा करके देख लिया करो एक बार। और ऐसी सीरीज हो अगर लॉजिक नहीं बैठ रहा है तो पॉइंट फाइव वाला नंबर भी गुणा करके देख लिया करो, अपने दिमाग में रखो ये चीज़, ठीक है। तो अपने आप समझ में आ जाएंगी। ऐसा सीरीज आएगी तो आपके दिमाग में एक दो बातें रहेंगी तो अपने आप जब क्वेश्चन उलझ जाएगा तो पता लग जाएगा कि कहीं ये वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई तो नहीं हो रहा। आप बोलोगे सर ऐसे कैसे पता लगेगा, उसका लॉजिक बता दिया मैंने। एक से गुणा करोगे प्लस छः होगा, और ये जो छः है ये नौ के आधे से ज़्यादा है, इसलिए मैंने वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करके देखा। दूसरा लॉजिक क्या है, ऐसी सीरीज में पॉइंट फाइव का चक्कर होता है, होता है जिसमें एक बार नंबर गिरता है फिर बढ़ता चला जाता है। तो वन पॉइंट फाइव से जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कितना आ जाएगा, तेरह पॉइंट पाँच आएगा, और फिर तेरह पॉइंट पाँच में वन पॉइंट फाइव जुड़ जाएगा। तो दो से गुणा दो जुड़ा, डेढ़ से गुणा डेढ़ जुड़ गया, तो एक से गुणा एक जुड़ जाएगा, नौ आठ एकम आठ प्लस एक, और यहाँ फिर क्या हो जाएगा, आधे से गुणा होगा ये तो साढ़े सात आएगा, फिर आधा जुड़ जाएगा तो आठ बन जाएगा। तो आगे अब क्या होगा, ये आपका गुणा होगा टू पॉइंट फाइव से, तो जब ये टू पॉइंट फाइव से गुणा होगा तो बत्तीस का डबल चौंसठ और आधा होगा सोलह, तो चौंसठ प्लस सोलह कितना हो जाएगा अस्सी, और उसमें फिर दो पॉइंट पाँच जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा एटी टू पॉइंट फाइव। इस चीज़ को ध्यान रखना भाई, और एक इस चीज़ को ध्यान रखना, जब नंबर एक बार गिरा फिर बढ़ता चला गया, इसका मतलब मल्टीप्लाई की सीरीज है, पॉइंट फाइव का चक्कर भी हो सकता है। सेम देखो ऐसे पीछे भी हुआ था, यहाँ तो अपने को अपने पता लग गया था, एक सीरीज आई थी ना अभी पीछे, थोड़ा रिलेट करके दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए।
ये देखो यहाँ पे मल्टीप्लाई की सीरीज निकली थी, ठीक है, तो उसी तरीके से आप लोगों का क्वेश्चन हो जाएगा। अगर आपका चक्कर नहीं बैठ रहा है तब पॉइंट फाइव लगाना है आप लोगों को, मतलब अगर लॉजिक नहीं बैठ रहा है तो। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा, इस क्वेश्चन को तो देख के लग रहा है ये डिफरेंस की सीरीज ही है, है कि नहीं है? देखो पास पास में नंबर है सारे के सारे। तो यहाँ से अगर मैं यहाँ आ रहा हूँ तो मेरा क्या हो रहा है, माइनस एक हो रहा है, फिर माइनस तीन हो रहा है, फिर क्या हो रहा है भाई उसके बाद में माइनस सात हो रहा है, ठीक है। इसके बाद में अगर हम लोग जाते हैं तो अठहत्तर में से तिरसठ हो गया, यानी कि माइनस पंद्रह हो रहा है। पहले तो देख के खुश हो रहे थे भाई एक तीन पाँच सात ऐसा कुछ बन रहा है, लेकिन एक तीन सात पंद्रह है तो कोई लॉजिक ही नहीं बैठ रहा। लेकिन सीरीज डिफरेंस के ये कन्फर्म है हमें, अगर लॉजिक नहीं बैठता है तो दोबारा डिफरेंस निकाल दो, दोबारा डिफरेंस निकालते हैं, माइनस माइनस का चक्कर नहीं करते, बस नंबर के अंदर डिफरेंस देखो, इसके बीच का डिफरेंस है दो, इसके बीच का डिफरेंस है पाँच, ठीक है, ए सॉरी कहाँ गया, इसके बीच का डिफरेंस है चार, इसके बीच का डिफरेंस है आठ, ठीक है। इसको देख के कुछ समझ में आ रहा है, दो का डबल चार, चार का डबल आठ, तो आठ का डबल क्या होगा सोलह, यानी कि इस नंबर और इस नंबर में जो डिफरेंस आएगा, ठीक है, तो पंद्रह और सोलह इकतीस, यानी कि माइनस इकतीस करना पड़ेगा। माइनस इकतीस करोगे तो आपका क्या आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा, तो आंसर हो गया बत्तीस। समझ गए? सिर्फ नंबर का डिफरेंस देखना है, इनका दो बड़ा फिर चार बड़ा, माइनस का चक्कर नहीं देखना है यहाँ पे, डबल डिफरेंस में, डबल डिफरेंस में ओवरऑल नंबर का डिफरेंस देखना है कि एक और तीन का डिफरेंस क्या है। माइनस तो लास्ट में बस अपने को बस कैलकुलेशन करने के लिए होता है, ठीक है। अब लॉजिक लगाने के लिए माइनस माइनस के चक्कर में नहीं पड़ना है, ठीक है। तो एक और तीन का डिफरेंस मैंने दो लिखा है वैसे नंबर के तौर पे, प्लस नंबर के तौर पे एक और तीन का डिफरेंस दो, माइनस एक माइनस तीन नहीं सोचा है मैंने, उसी तरीके से क्वेश्चन को सोल्व कर दिया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख के क्या लग रहा है अभी, इस क्वेश्चन को देख के तो यही लग रहा है दस बाईस फिर पैंतीस पचास, बहुत धीरे धीरे नंबर बढ़ रहा है, इसका मतलब मल्टीप्लाई तो हो ही नहीं सकता, एक से ज़्यादा डबल डेढ़ गुना तो कहीं हो ही नहीं रहा, इसका मतलब ये तो डिफरेंस की सीरीज है, तो डिफरेंस निकालते हैं और क्या है। डिफरेंस से फिर देखेंगे कि दो डिफरेंस कहाँ गलत आ रहे हैं या एक डिफरेंस कहाँ गलत आ रहा है, उसके बीच का नंबर गलत होगा, रॉन्ग वन आउट है ये। तो ये क्या है भाई, प्लस बारह हो रहा है, सारे ही प्लस हो रहे हैं तो प्लस लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे तेरह जुड़ रहा, तेईस जुड़ रहा है, यहाँ बारह जुड़ा, यहाँ तेईस, सॉरी तेरह जुड़ गया, यहाँ पंद्रह जुड़ गया, यहाँ पे अट्ठारह जुड़ गया, और यहाँ पे कितना जुड़ गया, बाईस और दो चौबीस जुड़ गया, और यहाँ पर आठ और सत्रह पच्चीस जुड़ गया। सबको देखो भाई समझ में आया कुछ?
बारह तेरह पंद्रह अठारह, कुछ समझ में नहीं आया मेरे तो, ठीक है, कि कैसे हो रहा है, क्योंकि लगातार भी नहीं चल रहा, बारह तेरह चौदह भी नहीं चल रहा, दो दो का डिफरेंस भी नहीं चल रहा, तो देखते क्या हो रहा है, डबल डिफरेंस निकालो, नहीं समझ में आया तो। वैसे समझ में आ रहा है कि भाई एक जुड़ा, दो जुड़ा, तीन जुड़ा, लेकिन नहीं आए किसी के समझ में तो डबल डिफरेंस निकाल लेना। एक का डिफरेंस, दो का डिफरेंस, तीन का डिफरेंस, ठीक है, यहाँ फिर कितने का आ रहा है, ये छः का डिफरेंस आ रहा है, फिर ये एक का आ रहा है। तो आपको एक बात तो पता लग गई सीक्वेंस कहाँ तक बन रही है, एक का डिफरेंस, दो का डिफरेंस, तीन का डिफरेंस तक। तो ये लॉजिक तो यही लग रहा होगा। तो आगे चार का डिफरेंस अगर होता, यहाँ ये तीन का डिफरेंस यहाँ तक सही है, तो यहाँ चार का डिफरेंस होना चाहिए था, यहाँ पाँच का डिफरेंस। यहाँ अगर चार का डिफरेंस होता तो ये चौबीस गलत होता और फिर पच्चीस भी गलत होता, क्योंकि अगर यहाँ चार का डिफरेंस होता तो यहाँ बाईस होता, फिर यहाँ पाँच का डिफरेंस होता तो यहाँ सत्ताईस होता, यानी कि ये वाला और ये वाला नंबर गलत है तो उसके बीच का नंबर गलत है भाई साहब, तो ये नाइन्टी टू गलत है। सही नंबर क्या होता, सही नंबर ये होता कि इन दोनों के बीच में चौबीस की जगह बाईस का डिफरेंस होता, ठीक है, तो बाईस का डिफरेंस होता तो ये नंबर आता नब्बे, ठीक है, और नब्बे के बाद में यहाँ सत्ताईस का डिफरेंस होता तो नब्बे और सत्ताईस एक सौ सत्तर अपने आप बन जाते, ठीक है, तो आपका नाइन्टी टू आंसर आ गया, नाइन्टी टू होंगे। तो इस तरीके से आप लॉजिक से पता कर सकते हो कि दो डिफरेंस जहाँ गलत है उसके बीच का नंबर गलत है। देखो भाई फिर से वही चीज़ आ गई हमारी, एक बार नंबर गिरा फिर बढ़ता जा रहा है, इसका मतलब मल्टीप्लाई की सीरीज है, टेंशन नहीं लेनी आप लोगों को, ठीक है। किसकी सीरीज है, मल्टीप्लाई की सीरीज है। तो अब लॉजिक लगा लेते हैं हम लोग, ठीक है। नौ को सत्ताईस तक करना है तो तीन से मल्टीप्लाई करूंगा, पाँच जोड़ूंगा सबसे पहले तो, तो पीछे देखा दो गुणा एक जुड़ेगा, नहीं बैठ रहा इससे कुछ भी, तो तीन की जगह चार से ही मल्टीप्लाई करके देख सकते हो। ये दोनों प्रोसेस होते हैं, किसी से भी बैठ सकता है। चार से गुणा किया तो छत्तीस आ गया, चार माइनस हो गया, यहीं पे मजा आ गया मेरे को। एक स्टूडेंट को देखते ही पता लग जाता है कि यही लॉजिक होगा, क्योंकि उसने निकाले होते हैं ऐसे क्वेश्चन। चार से गुणा चार माइनस ऐसा से कुछ लग रहा होगा तो पीछे करके देखते हैं, क्या तीन से गुणा हो गया बारह आ रहा है, माइनस तीन, चार तीन बारह माइनस तीन, दो से गुणा करूंगा तीन दूनी छः माइनस दो चार आ गया, एक से गुणा करूंगा चार एकम चार, एक माइनस करूंगा तीन आ गया। तो ये लॉजिक लग रहा है। इसका मतलब आगे क्या होगा, पाँच से गुणा माइनस पाँच, पाँच से गुणा करूंगा तो कितना आ जाएगा, एक सौ साठ आ जाएगा, माइनस पाँच करूंगा तो एक सौ पचपन, तो आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी। ठीक है जी, समझ में आ गई होगी बात। इस तरीके से बहुत आसानी से कर सकते हो आप number series के क्वेश्चन, कैसा भी क्वेश्चन हो चाहे अपने आप लॉजिक निकलता है एग्जाम के अंदर, और यही ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखो क्या आ रहा है। अब यहाँ देखो भाई साहब जीरो आ गया है, जीरो को देख के बड़ा कन्फ्यूजन, सर जीरो में कैसे क्या हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से इनको देखो। जीरो के बाद में छः, चौबीस, साठ, दो सौ दस। अब देखो इस जीरो में गुणा गुणा करेंगे कुछ तब तो क्या ही आएगा, जीरो से कुछ भी गुणा कर लो जीरो ही आना है, फिर उसमें प्लस करेंगे तो बेटर ये है कि इसमें चांस ये ज़्यादा है, जीरो को देख के मुझे लग रहा है कि डिफरेंस ही होगा, क्योंकि जोड़ घटाएंगे जीरो में तो उससे तो कुछ मतलब निकलता है, गुणा भाग करने से तो कोई मतलब ही नहीं निकलता। तो सबसे पहले जब ऐसा कुछ हो जाए तो जीरो से हो जाए तो अब आपका एक्सपीरियंस हो गया ये, तो आगे से भी यही करना है कि डिफरेंस की सीरीज हो सकती है। तो इनका डिफरेंस कितना होगा, छः प्लस छः हो रहा है, फिर प्लस अट्ठारह हो रहा है, फिर यहाँ कितना हो रहा है, फिर प्लस छत्तीस हो रहा है, यहाँ मुझे नहीं पता, यहाँ भी नहीं पता मुझे। तो कुछ समझ में आया?
प्लस छः प्लस अट्ठारह प्लस छत्तीस, कुछ समझ में नहीं आया अभी तो। छः तीन अठारह और अठारह दूनी छत्तीस, तो क्या करें, दोबारा से देखो, इनका डिफरेंस बारह और इनका डिफरेंस अट्ठारह, ये बारह अट्ठारह। अब समझ में आया कुछ, बारह फिर अट्ठारह। अब देखो यहाँ पे कुछ भी मुझे समझ में नहीं आता, यहाँ रेंडमली करनी पड़ती है चीज़ें कि भाई यहाँ बारह अट्ठारह होगा तो यहाँ पे कोई नंबर रहा होगा, यहाँ पे कोई नंबर रहा होगा, इनके बीच में कोई डिफरेंस रहा होगा। तो क्या करें, ये बारह अट्ठारह है तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कि डिफरेंस रहा होगा चौबीस का, ठीक है, यहाँ रहा होगा तीस का, छः छः का डिफरेंस मान मान के चलना पड़ेगा, और तो कोई उपाय ही नहीं है इसके अंदर। डबल डिफरेंस निकालो फिर बराबर बराबर का डिफरेंस लगाते हुए चलो, बस लास्ट में क्रॉस चेक कर लीजिएगा, जब कम नंबर आते हैं तो ऐसे ही करना होता है, ठीक है। तो चौबीस का डिफरेंस रहा होगा तो चौबीस इसमें करूँगा तो ये साठ, साठ करूँगा तो यहाँ पे एक सौ बीस आना चाहिए। अब यहाँ पे एक सौ बीस टिक करके आगे नहीं निकलना है आप लोगों को। आपने ऐसा ट्राई किया, एक ही चीज़ ट्राई करना, लग जाए तो ठीक है, वरना छोड़ दीजिएगा फिर, ठीक है, क्योंकि ऐसे हो जाता है नाइन्टी परसेंट के इसके अंदर। एक सौ बीस आ गया। अब आगे देखना कि इस साठ इसमें और इसमें और अगले में तीस का डिफरेंस यानी यहाँ नब्बे आएगा, यानी कि एक सौ बीस में नब्बे जोड़ूंगा दो सौ दस आएगा, बैठ गया लॉजिक, तो एक सौ बीस ही आंसर है। आगे वाला नंबर चेक कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। तो जब भी कोई ऐसा छोटी सीरीज आ जाती है जिसमें डिफरेंस कम निकलते हैं तो वहाँ पे एग्जैक्ट क्या नंबर कम होने की वजह से कई बार आइडिया नहीं लग पाता है, तो उस टाइम पे डबल डिफरेंस निकाल लेना और उसके आधार के ऊपर क्वेश्चन को इस तरीके से आगे लेके जाना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं भाई। ये भी किसका क्वेश्चन है भाई, रॉन्ग वन आउट का क्वेश्चन है। तो देखते हैं भाई, क्वेश्चन को देख के तो मुझे डिफरेंस की सीरीज ही लग रही है, एकदम पास पास में नंबर है सारे, तेजी से कुछ बढ़ ही नहीं रहा। तो यहाँ पे डिफरेंस निकालेंगे हम लोग, तो यहाँ क्या डिफरेंस हुआ, ये प्लस तेरह हो रहा है, ठीक है, ये प्लस सोलह हो रहा है, ठीक है, ये प्लस बीस हो रहा है, ये प्लस कितना हो रहा है भाई, पच्चीस हो रहा है क्या, ये प्लस पच्चीस हो रहा है, ठीक है। उसके बाद में क्या हो रहा है भाई, इक्कीस और दस प्लस इकतीस, और इसके बाद में क्या हो रहा है प्लस अड़तालीस। अब सर इनको देख के तो बड़ा कंफ्यूजन की स्थिति हो गई कि कैसे करेंगे अब इसको, क्योंकि अजीब से नंबर लग रहे हैं डिफरेंस के अंदर, नहीं पता लग रहा है, डबल डिफरेंस निकाल दो। SBI PO का क्वेश्चन है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, डबल डिफरेंस निकाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। डबल डिफरेंस तीन चार पाँच छः, सारी समस्या समाप्त हो गई। और ये कितना आएगा, इकतीस से अड़तालीस का, तो ये तो अलग ही डिफरेंस आ रहा है अपना सत्रह, तो यही गड़बड़े कुछ न कुछ आखिर में। तो आपको, आपको बस एक बार जो डिफरेंस निकालते हो ना आप, उसमें गलत कौन सा है वो देखना होता है। तो यहाँ तीन का डिफरेंस, चार का डिफरेंस, यहाँ पाँच का, छः का, तो यहाँ पे सात का डिफरेंस होगा।
यहाँ पे अगर सात का डिफरेंस होगा तो ये इकतीस की जगह, इकतीस तो अपना सही है, इस अड़तालीस की जगह क्या आ जाएगा, अड़तीस आएगा। तो मुझे एक बात बताओ, कितने डिफरेंस गलत है इसमें? एक ही डिफरेंस गलत है, वो भी कौन सा, लास्ट वाला। जब लास्ट वाला डिफरेंस गलत होता है तो कौन सा नंबर गलत होता है, लास्ट नंबर गलत होता है। तो वन फिफ्टी एट आंसर हो गया। बस सही क्या आएगा इसकी जगह, भाई ये अड़तालीस जुड़ने की बजाय अड़तीस जोड़ देना है, नहीं दस कम कर दो, एक सौ अड़तालीस आएगा मेरे हिसाब से सही। ठीक है, तो एक सौ अड़तालीस सही नंबर होता, लेकिन मुझे तो गलत बताना था, वन फिफ्टी एट बता दिया बस। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखा मैंने, तीन सत्रह पैंतालीस इक्यासी दो सौ तेरह। क्वेश्चन को देख के क्या लग रहा है, इस क्वेश्चन को देख के देखो यहाँ से तो लग रहा है मल्टीप्लाई हो सकता है, लेकिन यहाँ देखो पैंतालीस इक्यासी बहुत पास पास ही है, फिर यहाँ आगे गया लेकिन यहाँ बीच का कुछ पता नहीं है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई तो नहीं लग रहा मेरे को। मल्टीप्लाई पकड़ूंगा तो भी नहीं पकड़ में आएगा, क्योंकि तीन सत्रह को देख के लग रहा है कि सत्रह पैंतालीस में लगभग यहाँ डबल सा हो रहा है, कुछ ना कुछ डबल से ज़्यादा, लेकिन यहाँ देखो यहाँ लगभग कोई ज़्यादा गुणे का डिफरेंस नहीं आ रहा, तो लगभग देख के लग रहा है क्वेश्चन को कि ये सीरीज डिफरेंस की ही है। ठीक है, और एक्सपीरियंस से आपको भी ये समझ में आने लग जाएगा। तो ये क्या हो गया, प्लस फोर्टीन, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो गया भाई, पच्चीस और तीन अट्ठाईस, प्लस अट्ठाईस, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं यहाँ क्या होगा, प्लस बयालीस, इसके बाद में और इसके बाद में हमें पता नहीं है। कुछ समझ में आया देख के, चौदह चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, तो उसके बाद में क्या आ जाएगा, छप्पन प्लस छप्पन, और उसके बाद में क्या प्लस सत्तर, ये तो डिफरेंस होगा। तो इसमें छप्पन जोड़ दो, इसमें छप्पन जोड़ेंगे तो कितना आएगा, अस्सी और पचास कितना होता है, एक सौ तीस प्लस तेरह, एक सौ तियालीस, यानी कि यहाँ पे क्या आ जाएगा वन फोर्टी थ्री। क्रॉस चेक करना है तो इसमें सत्तर जोड़ के देखो दो सौ तेरह आ रहा है, सही है बिल्कुल इसका मतलब, ठीक है। तो ये सिंपल सा लॉजिक लग रहा है इसमें, बस पता लगाना था डिफरेंस की सीरीज है और कुछ भी नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई क्या बोल रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से देखो वही पैटर्न आ रहा है, एक बार नंबर गिर गया और फिर बढ़ता जा रहा है। एकदम सिलेक्टिव करके क्वेश्चन लिए हुए हैं ताकि आपको हर चीज़ समझा पाऊँ मैं। तो मल्टीप्लाई की सीरीज है ये, ठीक है। तो यहाँ ग्यारह को कितने से मल्टीप्लाई करूँ, उनचालीस के पास है। देखो ग्यारह को तीन से करूँगा तो तैंतीस आएगा, तो तैंतीस से छः दूर है, लेकिन ग्यारह को चार से करूँगा तो ज़्यादा नज़दीक है उनचालीस, तो लगभग जो ज़्यादा पास होता है उससे लॉजिक बैठने तो चार से मल्टीप्लाई कर लिया तो चौवालीस हो गया। माइनस कितना करना पड़ेगा भाई, चार से मल्टीप्लाई माइनस पाँच किया। यहाँ देखना भाई, यहाँ फिर तीन से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, पंद्रह आ गया, तीन से मल्टीप्लाई माइनस चार किया, यानी कि चार से मल्टीप्लाई पाँच माइनस किया, तीन से मल्टीप्लाई चार माइनस किया, तो यहाँ दो से मल्टीप्लाई होगा आठ और फिर तीन माइनस होगा, ठीक है, तो पाँच आ जाएगा। यहाँ एक से मल्टीप्लाई होगा और दो माइनस होगा, तो बैठ रहा है लॉजिक। तो आगे वाले में क्या होगा, इसका मतलब आगे वाला पाँच से मल्टीप्लाई होगा पाँच से मल्टीप्लाई होगा तो एक सौ पचानवे, फिर उसमें माइनस क्या होगा, सिक्स माइनस होगा, एक ज़्यादा माइनस हो रहा है तो वन हंड्रेड एटी नाइन। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है भाई, समझ में आ रहा होगा सभी लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई, फिर से वही पैटर्न बन रहा है। क्या पैटर्न बन रहा है, एक बार नंबर गिरा बढ़ता चला गया, इसी में कंफ्यूजन होता है ज़्यादातर। बहुत सारे जगह पे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मल्टीप्लाई की सीरीज है, वैसे भी नंबर दिख रहा है, बड़ा है नंबर, ठीक है। तो देखते हुए क्या हो रहा है, नौ को छब्बीस के करीब ले जाना तो बड़ा आसान है, तीन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, एक माइनस कर दूंगा। यहाँ देखेंगे भाई दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा, एक माइनस कर दूंगा। यहाँ एक से मल्टीप्लाई एक माइनस, यही तो हो रहा है, छः कम छः माइनस एक कर दिया। तो आगे क्या होगा, चार से मल्टीप्लाई होगा, चार से मल्टीप्लाई होगा तो ये एक सौ चार बनेगा। फिर माइनस क्या होगा, हर बार माइनस एक ही हो रहा है तो यहाँ भी एक ही होगा, तो माइनस एक करूँगा तो एक सौ तीन आ जाएगा। किसी को क्रॉस चेक करना है तो एक सौ तीन को पाँच से मल्टीप्लाई कर लेना तो पाँच सौ पंद्रह आएगा। पाँच सौ पंद्रह में एक माइनस करोगे तो पाँच सौ चौदह आ जाएगा, क्रॉस चेक भी हो गया। ठीक है भाई, क्रॉस चेक के चक्कर में ज़्यादा नहीं पढ़ना है लेकिन एग्जाम में। अब देखो इतने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट पैटर्न कराए, इनके नोट्स तो आपको चाहिएंगे चाहिएंगे, तो उसके लिए मैं हर क्लास में बता रहा हूँ आप लोगों को, फिर से बता देता हूँ कि Telegram पर जाइए और सर्च बार में लिखिए at the rate anshul sir. जैसे ही आप ये लिखेंगे Bankers Point group of champions नाम से एक ग्रुप आएगा, इसमें आपके नोट्स की पीडीएफ अपडेट हो जाएंगी। इस Telegram ग्रुप पे फ्यूचर के अंदर मेरे और भी बहुत सारे प्लान है आपको प्रैक्टिस वगैरह बहुत सारा मटेरियल देने का, तो अगर यहाँ पे आप ज्वाइन हो जाएंगे तो आपको क्लास के अपडेट तो मिलती रहेंगी, नोट्स भी मिलते रहेंगे, साथ में और भी बहुत सारी एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ पे आने वाली हैं। उम्मीद करता हूँ स्पीड बूस्टर सीरीज़ आपको पसंद आ रही होगी। number series सबसे इंपॉर्टेंट है इस सीरीज़ के अंदर, क्योंकि number series एग्जाम में आई हुई निकालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि number series का ऐसा पैटर्न जो आपने पहले से किया हुआ हो अगर वही एग्जाम में आता है तो बहुत फायदेमंद है ये चीज़। देख के पता लग जाती है चीज़ें कि भाई हाँ ये वाला क्वेश्चन मेरे इस तरीके से होगा, वही एग्जाम में आ जाता है, तो वो अपन फटाफट और भी फास्ट कर पाते हैं और एग्जैक्टली हम सही कर भी देते हैं उस टाइम पे उसको। अगर एकदम से कोई नई चीज़ आ जाएगी ना तो फिर दिक्कत होती है। वैसे कॉन्सेप्ट हमारा ऐसा है कि कोई भी क्वेश्चन कर लेंगे हम, लेकिन फिर भी एक प्रैक्टिस होती है, एक क्वेश्चन देखा हुआ होता है उसी पैटर्न का साथ, तो अपने को पता लग जाती है चीज़ें। इसीलिए जो चालीस क्वेश्चन मैं लेके आ रहा हूँ, बीस क्वेश्चन लगभग आज करा दिए हैं, बीस क्वेश्चन नेक्स्ट पार्ट में कराऊंगा, सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए number series के अंदर। इन चालीस क्वेश्चन के पैटर्न को तो आप एकदम से अपने हाथ से निकालो, लेकिन रटना नहीं है, जो मेथड बताया उस मेथड को यूज करना है, तभी पता लगे, नहीं तो एग्जाम में देख के क्वेश्चन ब्लैंक हो जाता है दिमाग के भी इसमें कौन सा लॉजिक लगेगा, रटने के ऊपर जाते हैं तो। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अच्छे से समझा होगा। और कौन से टॉपिक के ऊपर कौन से वीडियो चाहिए आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। इसमें भी अगर कोई समस्या आ रही है आपको इस टॉपिक में और किसी टाइप की, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।